Hi guys, welcome to last and third part Sagittarius, Capricorn, Aquarius and Pisces horoscope वालों। आप लोगों के लिए रीडिंग हो रही है इस बार। सो, इस बार का रीडिंग का टॉपिक मैंने ऐसा रखा है कि आप अपने मन में कोई सवाल सोचो, कुछ ऐसी प्रॉब्लम सोचो जिससे आप काफ़ी टाइम से लड़ रहे हो और उसका सल्यूशन आपको नहीं मिला है। क्या यूनिवर्स उसका सोल्यूशन आपको अप्रैल मंथ में दे देगा? So let's see. Before starting the reading आपको मैं डिस्क्लेमर दे देना चाहती हूँ। This is a collective reading, it may or may not resonate with you all. Okay, now let's start the reading. अगर आप मुझसे personal tarot card reading book करना चाहते हो तो सारी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, वहाँ पे जाके आप अपनी बुकिंग, वहाँ पे प्राइजेस भी आपको मिल जाएंगे TAROT CARD के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और वहाँ पे आपको लिंक भी प्रोवाइड कर दी जाएगी। ठीक है, so wait a minute, let me shuffle card properly, otherwise card same आने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहते हैं। Okay, Sagittarius, Capricorn, Aquarius and Pisces, मैं आपसे बोलना चाहती हूँ अपने मन में कोई स्पेसिफिक सवाल सोचो, यूनिवर्स उसका क्या आंसर देना चाहता है। Pentacles, wands, the devil, devil की एनर्जी आ गई है Sagittarius, Capricorn, Aquarius and Pisces आप लोगों के लिए। I don't know why, let me see. Justice, seven of swords, wands and bottom of the deck में है द स्टार कार्ड। ठीक है, okay, so Sagittarius, Capricorn, Aquarius and Pisces वालों, आप लोगों के लिए जो एनर्जी निकल के आई है, कहीं ना कहीं आप लोग के मन में कुछ जस्टिस से रिलेटेड चीज़ें आ रही हैं। ठीक है, मुझे ऐसा लग रहा है, आपको ऐसा लगता है कि लाइफ ने आपके साथ जस्टिस नहीं किया है और हर बार आपके मन में सिर्फ एक ही सवाल आता है कि आखिर मेरे साथ क्यों, यूनिवर्स मेरे साथ ही क्यों बुरा हो रहा है, भगवान मेरे साथ ही क्यों गलत कर रहे हो। मुझे ऐसा लग रहा है आपको अपने आप से ही ज़्यादा शिकायत है। आप अपने आप में ही एक तरीके की आपको लगता है कि चीज़ें आपकी लाइफ में सही नहीं हो रही है, क्योंकि डेविल एनर्जी काफ़ी ज़्यादा आ रही है। डेविल एनर्जी यानी कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि आप जो आपके प्लान्स हैं, जो आपके नेक्स्ट एक्शन होता है, जो आपका नेक्स्ट मूव हो रहा है, वो आप लोगों को शेयर कर देते हो, जिस वजह से आपके जो काम बनने वाले होते हैं वो काम नहीं बन पाते हैं और वो काम अटक जाते हैं, जिस वजह से आपको जस्टिस नहीं मिल रही है। आपको ऐसा ही लग रहा है कि भगवान की पूजा पाठ करना सब व्यर्थ है, सब वेस्ट है, भगवान कुछ नहीं सुन रहे मेरा, लोगों के सारे काम हो रहे हैं, मेरा काम नहीं हो रहा है। आप लोगों के मन में यही सवाल है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपकी प्रार्थनाएं सुनी जा रही हैं, आपको अब जस्टिस मिलने वाला है। अप्रैल मंथ में आपके पास एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ आने वाली है जिसका आप काफ़ी टाइम से इंतज़ार कर रहे हो। ठीक है, ये भी चीज़ मुझे लग रही है क्योंकि द स्टार का कार्ड आ गया है। द स्टार का कार्ड यही ना कहीं ये कह रहा है कि आप एक सडनली मोटिवेशनल अपने मन में फ़ील करने वाले हो।
सडनली आपके मन में एक पॉजिटिविटी आने वाली है, एक दोबारा से भगवान के प्रति विश्वास आता हुआ मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है। ठीक है, Sagittarius, Capricorn, Aquarius and Pisces, seven of swords की एनर्जी में भी आप काफ़ी ज़्यादा हो। मैंने कहा ना, मैनिपुलेशन एनर्जी में आप इजीली आ जाते हो, जिस वजह से आप खुद ही अपनी एनर्जी में स्टक रहते हो। ठीक है, यहाँ पे एक और कार्ड आया है, नाइन ऑफ वॉन्ड्स का एनर्जी आ रही है। नाइन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी ये कह रही है कि अब आपने अपने आसपास एक बाउंड्रीज क्रिएट करनी शुरू कर दी है। बाउंड्रीज इसलिए क्रिएट कर दी है क्योंकि आपको ऐसा लगता है आप लोगों से कम मिल रहे हो, आप लोगों से बात कम कर रहे हो, आपने अपने दोस्तों से मिलना जुलना बंद कर दिया है। अगर आप इस एनर्जी में रहोगे, आपको पहचानना होगा कि कौन आपके सच्चे दोस्त हैं और कौन आपका फ़ायदा उठा रहे हैं। सो बेसिकली आप लोगों के मन में जो सवाल है कि आखिर यूनिवर्स आपका टेस्ट क्यों ले रहा है, वो इसलिए क्योंकि अब आपके पास गुड न्यूज़ आने वाली है अप्रैल मंथ में, और वो गुड न्यूज़ बहुत ही अच्छी है। वो आपके काम के लिए, आपकी लाइफ के लिए, आपकी जॉब, शादी, किसी भी चीज़ के लिए फ़ायदेमंद हो सकती है। आपका एजुकेशन, बिजनेस, प्रॉपर्टी, आप जो भी चीज़ लेने के बारे में सोच रहे हो उस चीज़ का आंसर यूनिवर्स ने यस दे दिया है। ठीक है, now let's see from oracle messages कि यूनिवर्स आपको और क्या मैसेज देना चाह रहा है। So let's see from oracle messages. यहाँ पे मैं दो कार्ड लूँगी। ओके, तीन कार्ड आ गए हैं। सो फर्स्ट कार्ड आया है change is coming towards you. Yes, definitely positive change आपकी लाइफ में आ रहा है, भगवान पे भरोसा रखो। This is a clear sign of spiritual awakening. Yes, आपकी एक स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो रही है। स्टार्ट डूइंग मेडिटेशन। आपको मेडिटेशन करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। Sagittarius, Capricorn, Aquarius and Pisces. So I hope reading आपके साथ रेजोनेट करी होगी। If you want to book a private tarot card reading, all detail in description box below. Bye everyone.